बात रोमाली चपल है और ब्यारल जार्म राइडा कपल है यह ज्यादा दिल गुंटी क्या आग रहा है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले है राजस्तानी कोमेडियन ताउज जी की यानि दोलत राम जी की बायोगराफी, एज्यूकेशन, केरियर, फैमेली, फैवरेट तिंक्स दोस्तों यह भी जानेंगे कि यह कोमेडिय की लाइन में कैसे आए अगर दोस्तों आप भी एक कोमेडियन बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं ताउज जी की बायोगराफी के बारे में तो दो़सटों इनका रियल नेम दोलत के उंका निकनेम डोलत वे ताऊ जी है दो़स्तों दोलत का जनम उन्नीस विचान में को राजस्तान के चूरू जिल्ले की रतनगर तेसल के एक गाउं लोहा में हुआ वहीं बात करें दोलत राम की एजूकेशन के बारे में यानि दोलत राम ने पड़ाई लिकाई कहां तक किये तो दोस्तों मैं आपको बता दू दोलत राम ने जएदा पड़ाई लिकाई नहीं किये क्योंकि इनकी रूची बच्पन से ही कोमेडी में थी फिर भी ये साथवी कलास पास है इन्होंने बचपन से ही सोच लिया कि मुझे तो कोमेडियन ही बनना है चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इनके परिवार के बारे में तो दोस्तों इनके परिवार में इनके माता पिता बाई बेन पतनी और बच्चे रहते हैं दोस्तों इनके पिता जी का नाम भाउडाल जी बीरडा है, दोलत राम छे भाई भाई ने और दोलत राम के दो बच्चे हैं, दोस्तों दोलत राम अपने वीडियो में ज्यादा तर अपने बच्चों वे पत्नी के साथ दिखाई देते हैं, दोस्तों दोलत राम का कहना है कि म कومیडिया हुने के साथ-साथ, बातें भी कومیड़ी के अंदाज में करते है, इनका कहना हैं कि, यहां तो सभी डानसर फेवरेटी है, और आपने डांस करनő को नावे गवे, डानसर को के काम, दोस्तों दोलत राम को Angeles के अलाव रुच्छी, चाई की दुकान में है क्योंकि ये चाई के बड़े सोकीन है दोस्तों वहीं बात करें दोलत राम के केरियर की कि ये कोमेड़ी की लाइन में कैसा है तो दोस्तों इन्होंने बीबी की वैंस का एक कोमेड़ी वीडियो देखा जिसमें एक line थी कि एक अनादी भी खिलाडी बन सकता है कोशिस करने पर लेकिन कोई भी कारिय करने से पहले उस कारिय को सही से समझो उसके बाद कारिय करो और उसी line को याद रखते हुए दोलत राम कोमेडी की line में आए और आज इस मुकाम को आसिल किया अगर दोस्तों आप भी दोलत राम के फेनो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और अगर आपने अभी तक दोलत राम के कॉमेड़ी वीडियो नहीं देखे तो अभी जाकर देखो इनके चैनल की लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इनकी गोमेड़ी की देखने के बाद आप भी कहोगे मजा आया दोस्तों वहीं बात आती है कि इनके पास कार बाइक कौन सी है तो दोस्तों फिलाल इनके पास एक स्प्लेंडर पलस बाइक है दोस्तों लोग ये भी सोचते हैं कि ये एक मेने में कितनी कमाई करते हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दू एक कलाकार के लिए कमाई कोई माइना नहीं रखती उसें बस केवल लोगों का प्यार चाहिए दोस्तों उमेदि करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा पसंद आया तो इसें लाइक सेर वे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद